Hello everyone, welcome back to the channel of Adda twenty four seven class ninth and tenth. तो आप लोग बच्चों बहुत टाइम से एक सवाल पूछ रहे थे कि सर ntse से रिलेटेड हम लोगों को बताइए प्रोसेस क्या रहता है, ये एग्जाम है क्या, इसकी एक्सपेक्टेड डेट क्या है, क्या ये हमें एग्जाम देना चाहिए नहीं या नहीं देना चाहिए, इसकी प्रिपरेशन करें कैसे, क्या स्ट्रैटेजी रहनी चाहिए, सर इसके क्वेश्चंस कहाँ से मिलेंगे, सैम्पल पेपर्स कैसे मिलेंगे, और एट the end कि आपको इस चैनल से, that is Adda twenty four seven के चैनल से कैसे हेल्प मिलने वाली है फॉर ntse preparation. तो इस सेशन में मैं सब चीजें कवर करूंगा, उन बच्चों के लिए भी जिनको अभी तक अंदाजा ही नहीं है कि ntse नाम का कोई एग्जाम होता है और ये एग्जाम हर टेंथ स्टडिंग स्टूडेंट के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। मैं दोबारा बोलूंगा, this exam is very important for all tenth studying students, क्योंकि ntse क्रैक करने वाले बच्चों को ntse स्कॉलर्स बोला जाता है। स्कॉलर्स बहुत बड़ी बात है ये। तो सबसे पहले बच्चों डिस्कस करते हैं कि ntse है क्या, ठीक है। तो बच्चों ntse का फुल फॉर्म होता है नेशनल टैलेंट सर्च एग्जामिनेशन, ठीक है, नेशनल टैलेंट सर्च एग्जामिनेशन। अब कौन से बच्चे दे सकते हैं ये? तो बच्चा टेंथ में स्टार्टिंग स्टूडेंट्स है ना, उन लोगों के लिए एग्जाम होता है। और पिछले साल ये एग्जाम नहीं हो पाया था, है ना, काफी टाइम से जो इसका स्केड्यूल है वो बिगड़ गया है इस एग्जाम का। तो अभी जो बच्चे अभी इलेवेंथ में गए हैं उनके लिए भी कोई अपडेट नहीं आई है इस एग्जाम से रिलेटेड, और जो बच्चे अभी टेंथ स्टार्टिंग स्टूडेंट्स हैं उनके लिए भी एक स्पेसिफिक डेट नहीं आई है। लेकिन इस चीज की गारंटी है कि इस साल ये एग्जाम जरूर होगा, क्योंकि साइट एक्टिव हो गई है। कुछ बच्चों ने मेल करके सी बी एस ई से पूछा था कि ntse से रिलेटेड क्या अपडेट है, तो ntse ने उन बच्चों को रिप्लाई भी किया है, कुछ बच्चों को रिप्लाई किया है कि this is in process और जल्दी ही आपको इससे रिलेटेड इंफॉर्मेशन उनकी वेबसाइट पे मिल जाएगी। So this is a scholarship examination for tenth studying students, ठीक है। अब बच्चों कौन कंडक्ट करता है ntse? N T S E is conducted by N C E R T, ठीक है, ntse conduct करती है ये एग्जाम। आपका एग्जाम जो बेस्ड होता है वो नाइन्थ और टेंथ के सिलेबस पे होता है, तो मतलब आपको नाइन्थ के सिलेबस को भी अच्छे से कवर करना पड़ेगा, क्वेश्चन प्रैक्टिस करनी पड़ेगी, क्योंकि नाइन्थ और टेंथ से मिला के एग्जाम्स आते हैं इसमें, ठीक है, एग्जाम मिलके क्वेश्चंस आते हैं, I am sorry. तो बच्चों अब इस एग्जाम को कंडक्ट कराया जाता है दो स्टेजेस के अंदर, स्टेज वन और स्टेज टू। स्टेज वन जो होता है बच्चों वो आपका स्टेट लेवल पे होता है, और जो स्टेज टू होता है वो आपका नेशनल लेवल पे होता है, ठीक है। कुछ बहुत ज्यादा बड़ी भीड़ बैठती है स्टेज वन में, उसमें से कुछ फिल्टर होके जो कट ऑफ को क्लियर करते हैं वो पहुंचते हैं स्टेज टू में, और फिर वहां से जो बच्चे क्लियर करते हैं वो स्कॉलरशिप अवेल कर पाते हैं, ठीक है। अब ये सैट और मैट किस चिड़िया का नाम है, तो ये भी आपको जल्दी पता चलेगा सैट और मैट किस चिड़िया का नाम है बेटो। मैट होता है मेंटल एबिलिटी टेस्ट और सैट होता है स्कॉलास्टिक एप्टीट्यूड टेस्ट, ठीक है। Mental ability test, scholastic ability test, ठीक है। तो बच्चों सैट में आपके जो सिलेबस है उससे रिलेटेड क्वेश्चंस होते हैं, जैसे मैथ्स, साइंस, एस एस टी, इन सब चीजों से क्वेश्चन पूछे जाते हैं। और मैट में आपका आता है जो रीजनिंग वाले क्वेश्चंस होते हैं ना, बेसिक एप्टीट्यूड, बेसिक रीजनिंग वाले क्वेश्चन पूछे जाते हैं बच्चों, ठीक है। बेसिक रीजनिंग क्वेश्चंस जो आपका एक एप्टीट्यूड चेक करते हैं, जो आपका बेसिक एप्टीट्यूड चेक करते हैं। अब बेटा देखो, ये देखो, आप इस चीज को समझो कि अगर आप स्टेज टू तक पहुंच रहे हो और उसके बाद स्कॉलरशिप अवेल कर रहे हो तो आपने कितना बड़ा कारनामा किया है। अप्रॉक्सीमेटली बच्चों बारह से चौदह लाख, बारह से चौदह लाख बच्चे बैठते हैं स्टेज वन में, that is different state level exams में। अब स्टेट लेवल से क्या मतलब है कि दिल्ली का एग्जाम अलग होता है, पंजाब का अलग होता है, नॉर्थ ईस्ट स्टेट्स का अलग होता है, साउथ की स्टेट्स का अलग होता है। हर किसी के एग्जाम स्टेट लेवल पे किए जाते हैं पहले, फिर यहां से सिलेक्टेड बच्चे जाते हैं नेशनल लेवल स्टेज टू पे, और यहां से जो फाइनली सिलेक्ट होते हैं उनको बोला जाता है N T S E scholar. तो बच्चों इन बारह से चौदह लाख की भीड़ में से पांच हजार बच्चा स्टेज टू पे जाता है, मतलब बारह से चौदह लाख से पांच हजार, मतलब अगर आप परसेंटेज भी निकालोगे बच्चों तो अगर मैं इसको मान लूं रफली कि बारह लाख ही मान लेता हूं, लोअर लिमिट ले लेता हूं, तो अगर बारह लाख की बात करूं बेटा तो पांच हजार बच्चे सिलेक्ट होंगे बारह लाख में से, बारह लाख है ना। तो परसेंटेज की टर्म्स में बात करूं बेटा तो तीन से गया तीन, दो से गया दो, तो पांच बाय बारह परसेंट। पांच बाय बारह परसेंट का मतलब समझ रहे हो आप लोग कि मतलब आप ये समझो कि point five point six percent के अराउंड बच्चे सिर्फ स्टेज टू में जाते हैं। भाई कितना छोटा नंबर है। तो अगर आप उन पांच हजार बच्चों में आते हो तो ये अपने आप में ही बहुत बड़ी बात है बच्चों। अब मैंने आपको परसेंटेज की टर्म्स में भी बता दिया कि फाइव बाय ट्वेल्व परसेंट मतलब अप्रॉक्सीमेटली zero point five percent बच्चे आगे बढ़ पाते हैं, एक परसेंट से भी कम बच्चे आगे बढ़ पाते हैं, ठीक है। अब बच्चों समझो, अब स्कॉलरशिप कितने बच्चों को मिलती है। सबसे इंपॉर्टेंट सवाल है कि इन पांच हजार में से स्कॉलरशिप कितने बच्चों को मिलती है, तो इसका जवाब है बच्चों अप्रॉक्सीमेटली अप्रॉक्सीमेटली दो सौ से तीन सौ बच्चों को स्कॉलरशिप मिलती है। अप्रॉक्सीमेटली कितने बच्चों को मिलती है? दो सौ से तीन सौ बच्चों को फाइनली स्कॉलरशिप मिलती है।
ठीक है, चलो अब चलते हैं बच्चों आगे। Why to give N T S E, अब वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो हर बच्चा मुझसे पूछता है कि सर मैं अपने बोर्ड पे ही फोकस करता हूं ना, क्यों आप मेरे को बार बार ही बोल रहे हो कि ntse exam में बैठो, ntse के लिए तैयारी करो, कुछ अलग नहीं करना, टेंथ का तो आप सिलेबस कर ही रहे हो, बस एक आपको एक एक्स्ट्रा एफर्ट डालना है कि ntse में बोर्ड जैसे क्वेश्चंस नहीं आते, ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस आते हैं आपके, थोड़ा सा आपका एनालिटिकल क्वेश्चंस आते हैं, वहां पे आपके एप्लीकेशन बेस्ड प्रॉब्लम्स आती हैं, तो आपको वैसे टाइप के क्वेश्चंस की प्रैक्टिस करनी पड़ेगी, प्लस नाइन्थ को दोबारा से रिवाइज करना पड़ेगा। तो अगर आप अपनी एक महीने की एक्स्ट्रा एफर्ट डालते हो बच्चों, तो बिलीव मी आप ntse स्कॉलर बन सकते हो। उसके अलावा क्या रीजन है जिसके लिए मैं बार बार ही बच्चों को बोलता हूं why to give ntse? सबसे पहले बच्चों ये एक ऐसा एग्जाम है तो आपका बहुत अच्छा फाउंडेशन फाउंडेशन चेक करेगा, है ना, फाउंडेशन आपकी चेक करेगा। फाउंडेशन चेक करने से मतलब है कि आपका एक बेसिक बहुत अच्छे लेवल पे डेवलप होगा, आपकी कंसेप्चुअल क्लैरिटी बहुत अच्छी होगी, आप क्वेश्चंस की एप्लीकेशन बहुत अच्छे से सीख पाओगे और यही चल के आपको आगे जेई, ओलंपियाड्स और नीट के एग्जाम में हेल्प करेगा, क्योंकि आपकी इंटेलिजेंस डेवलप होगी, आपकी क्रिटिकल रीजनिंग डेवलप होगी, आप स्मार्ट तरीके सीख पाओगे क्वेश्चन को अप्रोच करने का। अब आपको पता ही होगा कि बेटा सारे के सारे एग्जाम्स, चाहे जेई हो गया, नीट हो गया, ये सब ऑब्जेक्टिव एग्जाम्स है, ठीक है, और नाइन्थ टेंथ पे बेस्ड ntse भी एक ऑब्जेक्टिव एग्जाम है। तो इस एग्जाम से हम लोग वो टेम्परामेंट डेवलप कर पाते हैं, वो critical reasoning, critical approach develop कर पाते हैं कि भाई मेरे को कम से कम टाइम में इस सवाल का आंसर चाहिए तो मेरे को क्या अप्रोच फॉलो करनी पड़ेगी। बोर्ड में सब सब्जेक्टिव क्वेश्चंस आते हैं, है ना, लिखने पड़ते हैं, वहां पे टाइम तीन घंटे का होता है, ढाई घंटे में बच्चे करके बैठ जाते हैं, वहां पे टाइम एक इंपॉर्टेंट फैक्टर नहीं है। लेकिन इन एग्जाम्स में बच्चों टाइम एक बहुत बड़ा इंपॉर्टेंट फैक्टर है, तो आपको मैक्सिमम नंबर ऑफ क्वेश्चंस करने हैं इन मिनिमम टाइम, है ना, in the minimum allotted time. और वहां पे आपकी एप्लीकेशंस ट्रूली चेक होती हैं कि बच्चा सोच तो ले रहा है लेकिन पांच मिनट में सोच रहा है या दो मिनट में सोच रहा है, दो मिनट में सोच पा रहा है या फिर एक मिनट में सोच पा रहा है। तो ये कैसे होगा? ये जब आप इस तरीके के क्वेश्चंस प्रैक्टिस करोगे। अपनी एनसीईआरटी बोर्ड इंपॉर्टेंट है, है ना, वहां पे तो अपन लोगों को फोड़ना ही फोड़ना है, लेकिन उसके साथ साथ नाइन्थ टेंथ के लेवल का जो एग्जाम है, ऑब्जेक्टिव एग्जामिनेशन है ntse, I request every one of you to sit for this exam, ठीक है, to sit for this exam. अब उसके बाद एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया की बात कर लेते हैं कि एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया क्या है, और इसके बाद मैं आऊंगा स्ट्रैटेजी पे, ठीक है, कैसे आप इस एग्जाम को अप्रोच कर सकते हो, तैयारी कर सकते हो। तो बेटा देखो, आपकी at least sixty percent in class ninth, अब ये वैरी करता है स्टेट टू स्टेट, लेकिन एक जनरल जो एलिजिबिलिटी है कि सिक्सटी परसेंट आपके क्लास नाइन्थ में होने चाहिए। Currently studying in class tenth, तो जो बच्चे इलेवेंथ में चले गए उनका एग्जाम नहीं हुआ था, अब वो पूछेंगे सर हमारा क्या, तो बेटा आप लोगों को थोड़ा सा वेट करना पड़ेगा, अपडेट नहीं आई है। एग्जाम श्योरली कंडक्ट होगा, टेंथ स्टडिंग स्टूडेंट्स का तो श्योरली कंडक्ट होगा, लेकिन आपका अभी तक कोई अपडेट नहीं आया है, तो प्लीज आपको थोड़ा सा वेट करना पड़ेगा। और फिर तीसरी एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया क्या है, below eighteen years of age, ठीक है, below eighteen years of age. अब आते हैं बच्चों एग्जाम पैटर्न पे। मैंने मैंने बता दिया था एम ए टी होता है मेंटल एबिलिटी टेस्ट, ठीक है, और एस ए टी होता है स्कॉलास्टिक एबिलिटी टेस्ट। मेरे एस ए टी में जो सब्जेक्ट्स होते हैं वो कवर किए करे जाते हैं, जैसे साइंस हो गया, मैथमेटिक्स हो गया, एस एस टी हो गया और इंग्लिश हो गया। और एम ए टी में क्या आता है, मेंटल एबिलिटी में क्या आता है, मैंने क्या बोलता है, रीजनिंग चेक करी जाती है आपकी, candidates reasoning, thinking, evaluating, discriminating and visualising abilities, ये सब चीजें चेक करी जाती हैं। स्टेज वन, स्टेज टू दोनों का पैटर्न सेम होता है, ठीक है। तो बच्चों इस चीज को ध्यान रखना, स्टेज वन और स्टेज टू में सिर्फ लेवल का फर्क होता है, but pattern is same, pattern is same, ठीक है। चलो अब बढ़ता हूं आगे, नंबर ऑफ क्वेश्चंस के बारे में भी जान लो बेटा। नंबर ऑफ क्वेश्चंस कितने होते हैं, कितने मार्क्स का होता है पेपर। तो आपका एम ए टी और सैट दोनों के दोनों सौ सौ मार्क्स के होते हैं और एक एक मार्क का क्वेश्चन आता है, सौ सौ मार्क के क्वेश्चन है, एक एक मार्क का एक क्वेश्चन होता है। आपके सैट में किस तरीके से डिवीजन होता है, साइंस के चालीस आते हैं, मैथमेटिक्स के बीस आते हैं और सोशल साइंस के कितने आते हैं बच्चों, चालीस, ठीक है। और कितने ड्यूरेशन का होता है एग्जाम, दो घंटे का। तो बच्चों दो घंटे का आपका एग्जाम होता है ये। अब इसके बाद कितनी स्कॉलरशिप मिलती है, इस स्लाइड को देख के तो आप लोगों के चेहरे पे जरूर स्माइल आई होगी कि सर स्कॉलर ही बनेंगे क्या। स्कॉलरशिप का मतलब तो होता है ना कुछ मिलेगा, तो क्या मिलेगा? जो इलेवेंथ ट्वेल्थ में आप लोगों को क्या मिलेंगे बेटा, बारह सौ पचास रुपए पर मंथ, ठीक है, ट्वेल्व फिफ्टी पर मंथ आपको मिलेगा जब आप इलेवेंथ और ट्वेल्थ क्लास में होगे। अब जब आप हायर एजुकेशन में जाओगे, that is graduation and P H D post grad में जाओगे, तो आपको मिलने लगेगा दो हज़ार पर मंथ। तो मतलब अगर आप ये N T S E scholar का टैग ले लेते हो बच्चों, तो ये समझो कि आपको एक पर मंथ इनकम भी मिलने लगेगी, ठीक है। और बच्चों ये आती है, ऐसा नहीं होता कि आप N T S E scholar बन गए और आपको नहीं मिल रही है स्कॉलरशिप, तो ऐसे भ्रम अपने दिमाग से निकाल देना। Yes, you will get this scholarship if you become the N T S E scholar. अब बेटा सबसे इंपॉर्टेंट सवाल बच्चे जो बार बार ही पूछते हैं कि सर क्या है एग्जाम डेट क्या है, तो भाई सबसे पहले जान लो, सबसे पहले जान लो कि जो एग्जाम डेट है अभी तक एक ऑफिशियल एग्जाम डेट नहीं आई है, ठीक है, ऑफिशियल एग्जाम डेट नहीं आई है।
आपको बहुत जगह आर्टिकल्स में कुछ डेट दिख जाएगी तीन नवंबर, चार नवंबर, लेकिन जब तक एक ऑफिशियल एग्जाम डेट नहीं आ जाती सी बी एस ई की वेबसाइट पे, जब तक हम उसको नहीं मानेंगे। लेकिन इस चीज को मान के चलो कि आपकी जो एग्जाम डेट है, आपकी जो एग्जाम डेट है वो दिसंबर, आप मान के चलो कि दिसंबर, एंड दिसंबर या फिर जनवरी में तो एग्जाम कंडक्ट जरूर करा दिया जाएगा। दिसंबर, एंड ऑफ दिसंबर या फिर स्टार्टिंग ऑफ जनवरी में आपका एग्जाम पक्का कंडक्ट करा दिया जाएगा। तो इस हिसाब से आप अपनी प्रिपरेशन स्ट्रैटेजी फॉर्म करना चालू कर दो, ठीक है। अब सबसे इंपॉर्टेंट बात यह है कि सर इस टाइम पे तो मेरे प्री बोर्ड्स भी चालू हो जाएंगे, इस टाइम पे तो मेरे प्री बोर्ड्स भी चालू हो जाएंगे, तो सर क्या करूं, प्री बोर्ड्स के लिए पढ़ूं या फिर ntse के लिए पढ़ूं, और अगर दोनों को पैरेलली मैनेज करना हो तो कैसे करूं? इसका जवाब आपको अभी मिलेगा, ठीक है। सबसे पहले आप समझो कि मोड ऑफ एग्जामिनेशन क्या होता है। बेटा आप लोगों का अभी तक ये पेन एंड पेपर मोड में ही इसका एग्जाम होता है, लेकिन अब ये ऑनलाइन भी हो सकता है, वो आपको गाइडलाइंस मिल जाएंगे, ठीक है, वो आपको गाइडलाइंस मिल जाएंगी। अब मैं आता हूं बेटा इसकी स्ट्रैटेजी पे कि आपको इसकी स्ट्रैटेजी क्या फॉलो करनी है। एग्जाम डेट की बात क्या हो गई, एग्जाम डेट हो गया भाई दिसंबर, ठीक है। दिसंबर हम लोग मान के चलेंगे कि हमारा एग्जाम कंडक्ट हो जाएगा। अब यहां पे कहानी आती है कि भाई दिसंबर में मेरे प्री बोर्ड्स भी हैं और मेरा ntse का एग्जाम भी है, ठीक है। ntse और I M O भी होगा, तो ये सब एग्जाम की डेट्स आपको जल्दी मिल जाएंगी, ठीक है। अब मैं कैसे करूं तैयारी, कैसे करूं, क्या इन दोनों को पैरेलली चलाऊं, क्या सर ntse को भी होल्ड पे रखूं और सिर्फ प्री बोर्ड के हिसाब से मतलब अपना पहले सिलेबस कंप्लीट करूं अच्छे से, और फिर जब एंड में टाइम बचेगा ntse के एग्जाम की डेट आ जाएगी तो उसे एक महीना पहले सैंपल पेपर करना चालू कर दूंगा। तो बेटा देखो, आपको इसकी तैयारी पैरेलल ही करनी पड़ेगी, ठीक है। मैं कह रहा हूं ntse को आप पैरेलली कर सकते हो, लेकिन इसका तरीका क्या होगा। मान लो आप अपने स्कूल एग्जाम्स के लिए, that is board exams के लिए, दिसंबर तक बच्चों को स्कूल का सिलेबस भी कवर करना है और ntse के लिए अच्छे से तैयार भी होना है, ठीक है, ntse को अच्छे से तैयार भी होना है। तो मान लो, एज्यूम कर लो आप एक्स आवर्स देते हो, ठीक है, आप एक्स आवर्स देते हो हर हफ्ते, एक्स आवर्स पर वीक देते हो आप अपने बोर्ड एग्जाम्स के लिए। तो बेटा ntse के लिए ntse के लिए एक्स बाय थ्री आवर्स दे दो, ठीक है। एक्स बाय थ्री भी मैं बहुत ज्यादा बोल रहा हूं, अगर आप एक्स बाय फोर आवर्स भी दे दोगे तो बेटा काम बन जाएगा, ठीक है। X by four hours per week, मतलब अगर मैं मान के चलूं कि अगर बच्चा तीन घंटे डेली पढ़ रहा है बोर्ड एग्जाम्स के लिए, तो अगर आप उसमें से एक घंटा एक घंटा छोड़ो, स्टार्टिंग आप आधे घंटे से भी करोगे ना तो आपकी बात बन जाएगी ntse में। क्योंकि बेटा बहुत बच्चे ना ntse को लाइटली लेते हैं और एंड में पढ़ना चालू करते हैं। आपको ये गलती नहीं करनी है, आप इसको अभी से ही, मैं कहता हूं कि ntse के लिए अगर आप हर वीक, एवरी वीक एवरी वीक सिर्फ पांच घंटे निकाल लो, ठीक है, पांच घंटे निकाल लो। ये अगर आप रेगुलरली करते रहे बच्चों, बहुत ध्यान से सुनना, अगर आप हर वीक पांच घंटे ntse से रिलेटेड पढ़ाई करते रहे till your exam date, you will definitely crack this examination, you will definitely crack this examination. अब करना कैसे है, फ्लो क्या होना चाहिए, इसके बारे में बात कर लेता हूं, ठीक है। अब फ्लो क्या होना चाहिए बच्चों, अब देखो ntse में आपकी टेंथ के साथ साथ नाइन्थ भी आ रही है, है ना, नाइन्थ प्लस टेंथ दोनों आ रही है। तो टेंथ तो आपकी चली रही है भाई, बोर्ड के हिसाब से चली रही है, है ना, और दिसंबर तक आप लोग टेंथ का सिलेबस कवर करवा भी लोगे, कर भी लोगे अपना। अब आती है कि भाई स्टार्टिंग में क्या करो, नाइन्थ के चैप्टर एक एक करके चालू करो उठाना, ठीक है, one by one start revising, one by one start revising class ninth chapters, ठीक है। रिवाइज करना क्या करो बच्चों, चालू कर दो अभी से ही। रिवाइज का मतलब यह है कि अभी आप थ्योरी करना चालू कर दो। आपने जो भी नोट्स बनाए थे अगर आपके पास हैं तो ठीक है, नहीं तो इस चैनल पे आपको नाइन्थ क्लास के अभी वन शॉट्स डलने चालू हो गए हैं, तो आप उसके थ्रू भी नाइन्थ क्लास दोबारा से रिवाइज कर सकते हो। तीन बजे डेली क्लास होती है नाइन्थ वाले बच्चों के लिए, तो एक एक करके नाइन्थ के चैप्टर्स को निपटाना चालू करो, टेंथ आपका हो जाएगा। और क्या करो, N T S E sample paper online search कर लो या फिर कोई बुक मंगा लो। मैंने एक ntse preparation बुक्स का भी सेशन डाला हुआ है, उसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में डलवा लूंगा, तो वहां से आपको इंपॉर्टेंट बुक्स फॉर ntse के बारे में पता चल जाएगा। ntse सैंपल पेपर, ठीक है, ये आप ऑनलाइन भी ले सकते हो, आपको ऑनलाइन मिल भी जाएगा, या फिर आप कोई बुक भी परचेज करते हो कर सकते हो। वहां से क्या करो कि टेंथ का जितना सिलेबस हो गया उसके हिसाब से अभी से क्वेश्चन प्रैक्टिस करना चालू कर दो, और नाइन्थ आप जैसे जैसे कवर कर रहे हो अपने क्वेश्चंस बनाना चालू कर दो। अब इसमें मैं आपकी कैसे हेल्प कर सकता हूं, तो फ्रॉम मंडे, ठीक है, फ्रॉम मंडे बच्चों आप लोगों के वीक में आप लोगों के वीक में दो से तीन सेशंस मैं ntse के लेकर आने वाला हूं। दो से तीन ntse के सेशंस होंगे और उसमें क्या करेंगे हम लोग, क्वेश्चन प्रैक्टिस करेंगे, ठीक है, इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट्स और क्वेश्चंस, इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट जिससे बार बार ही क्वेश्चंस फ्रेम होते हैं, इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट्स और क्या होगा बेटा, प्लस क्वेश्चंस, ठीक है। इस पे बेस्ड आपको मंडे से आने वाले अपकमिंग मंडे से आपको सेशंस मिल जाएंगे। तो अगर आप इस चैनल पे नए हो, पहली बारी आए हो, पहली बारी देख रहे हो इस चेहरे को, तो बेटा ntse की प्रिपरेशन आप लोगों को मेरे साथ करनी है, तो सब्सक्राइब कर लो फटाफट से चैनल को। और अगर पसंद आई जितनी भी इंफॉर्मेशन मिली है अभी तक, तो सेशन को लाइक जरूर कर देना। जो आपके दोस्त हैं जो ntse के लिए प्रिपेयर करना चाहते हैं बच्चों, उनके साथ भी ये इंफॉर्मेशन शेयर कर लो कि मंडे से इस चैनल पे आपकी दो से तीन सेशंस आपको वीक में मिलने वाले हैं। और मैंने जो स्ट्रैटेजी बताई कि हर हफ्ते एटलीस्ट पांच घंटे, सिर्फ पांच घंटे आपको ntse की प्रिपरेशन को देने चालू कर देने हैं अभी से। जैसे जैसे एग्जाम डेट आएगी और क्लैरिटी आती जाएगी अपन लोग स्पीड पकड़ लेंगे, लेकिन एक मोमेंटम अभी से बनाना बच्चों जरूरी है, ठीक है। अब इसके बाद की कहानी क्या है भाई, ये मैं आपको बता चुका हूं कि आपका एग्जाम जो है वो पेन एंड पेपर मोड में होता है। रीजनिंग के अब मैं आपको सिलेबस के बारे में बता ही चुका हूं। मैट में आती है रीजनिंग और सैट में आता है साइंस, मैथ्स और एस एस टी, ठीक है। अब बच्चों ये चीज मैं आपको बता चुका हूं कि क्या रोड मैप रहेगा for N T S E along with boards. दोनों की तैयारी पैरेलली चालू करो। ये मैं अब आपको समराइज कर रहा हूं जो भी मैंने आपको अभी तक स्ट्रैटेजी समझाई है। Boards, that is specifically pre boards, boards plus N T S E, study parallelly, ठीक है, दोनों को पैरेलली प्रिपेयर करो, पैरेलली दोनों की तैयारी करो। और मैंने क्या बोला, ntse के लिए पहले आप अपने नाइन्थ की रिवीजन करना चालू कर दो, नाइन्थ की रिवीजन करना चालू कर दो। कैसे कर सकते हो, अगर पुराने नोट्स हैं तो ठीक है, नहीं तो इस चैनल पे नाइन्थ के रेगुलरली तीन बजे सेशन होते हैं, वन शॉट सेशन, तो आपके आधे चैप्टर्स तो वहीं से कवर हो जाएंगे, ठीक है। पुरानी वीडियोस को जाके देख लो, या फिर तीन बजे मैं लाइव आता हूं नाइन्थ के बच्चों के लिए, जुड़ जाओ, आपके सारे कॉन्सेप्ट्स रिवाइज हो जाएंगे, क्योंकि अभी अभी तो आप नाइन्थ कवर करके आए हो। और उसके बाद मैंने क्या चीज बोली, I will help you guys by providing every week two to three sessions आएंगे जो ntse बेस्ड होंगे, two to three N T S E based sessions. और ये सेशंस इसलिए इंपॉर्टेंट होंगे क्योंकि इसमें मैं इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट्स और इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस लेकर आऊंगा, जिससे आपके ntse में क्वेश्चंस पूछे जाते हैं और जो चीज आपको बार बार ही अपने सैंपल पेपर्स में भी दिखेगी, प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस में भी दिखेगी, ठीक है। तो ये हो गई बच्चों एक ओवरऑल स्ट्रैटेजी जो आप लोगों को फॉलो करनी है ntse के लिए। आपको इस बता दूं कि ntse के लिए मैं दोबारा से ntse क्या होता है, नेशनल टैलेंट सर्च एग्जामिनेशन, हर बच्चे को इस एग्जाम को जरूर देना है, ठीक है, हर बच्चे को इस एग्जाम को जरूर देना है। एक्सपेक्टेड डेट मान के चलो कि दिसंबर की है, तो उसके हिसाब से बच्चों तैयारी करनी चालू कर दो, ठीक है, तैयारी करनी चालू कर दो, इस चैनल के साथ जुड़ जाओ और लंबे लंबे टर्म से सोचो, लंबे गोल के उससे सोचो आप। चलो बच्चों, तो इस सेशन को इतना ही रखते हैं। चलो बच्चों, इस सेशन को इतना ही रखते हैं, यहीं पे एंड करते हैं। अब आप लोगों को रेगुलरली जुड़े रहना है for N T S E preparation with us. Monday onwards आपको रेगुलरली क्लासेस मिलनी चालू हो जाएंगी। So till then take care and good bye बच्चों।